हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने परिवार Rojgar with Ankit में। मैं हूं रंजन राज। उम्मीद करता हूं आप सभी बेहतर होंगे, स्वस्थ होंगे और आपकी जो तैयारी है बहुत अच्छी तरीके से चल रही होगी। तो थोड़ा सा लेट हो गया, उसका मुझे खेद है। और सबसे पहले आप लोगों को स्वतंत्रता दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं। उम्मीद करता हूं आप लोगों ने इस दिन के महत्व को समझा होगा और अगर आपने थोड़ा बहुत हिस्ट्री को पढ़ा होगा तो आप जानते होंगे कि जो हमें स्वतंत्रता है वो कैसे मिली। मैं आपसे ये नहीं कहता कि आप दिन रात जो शहीद हैं हमारे उनका गुणगान करिए, लेकिन आप उन्हें याद तो कर ही सकते हैं, चाहे वो भगत सिंह हो, चाहे वो अशफाक उल्ला खां हो, चाहे वो रोशन लाहिड़ी हो, ठीक है। तो आप एक बार उनको नमन जरूर करें अपने मन में। कोई शो करने की ज़रूरत नहीं है कि आप स्टेटस लगा दें या जो भी कर दें, लेकिन आ, मन में उनको याद करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो सबसे पहले आपको स्वतंत्रता दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं। उम्मीद करता हूं आप इस दिन के महत्व को, अगर थोड़ा बहुत भी आपने इतिहास पढ़ा होगा तो आप इस दिन के महत्व को समझेंगे और ये जानने की कोशिश ज़रूर करेंगे कि कितना मुश्किल से ये हमें जो स्वतंत्रता है या कितना मुश्किल से ये दिन आया है, ठीक है। तो सबसे पहले जो लोग जुड़े हैं उनका मैं स्वागत करता हूं आज के दिन, क्योंकि आज खास दिन है हमारे लिए, हम लोगों के लिए। दीपक कुमार, सौम्या बलवान, ठीक है, आर्मी इंफॉर्मेशन दीपक कुमार, काफ़ी लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं, ठीक है। तो जल्दी जल्दी आप लोग एक बार जुड़ जाएंगे और फिर हम लोग क्या करेंगे, अपनी क्लास को शुरू करेंगे, ठीक है। तो जुड़ जाइए एक बार जल्दी से। जो हमारा Engine Cooling System का पार्ट है वो चल रहा था, जहां पर हम लोगों ने एयर कूलिंग सिस्टम को पढ़ लिया था और आज जो हम लोग पढ़ेंगे वो हम लोग वाटर कूलिंग सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो एयर कूलिंग सिस्टम से प्रश्न बनने की जो संभावना है वो थोड़ी कम रहती है, लेकिन जो वाटर कूलिंग सिस्टम है, क्योंकि आप कोई भी बड़ा व्हीकल देखेंगे जैसे कि बस, ट्रक और जो कार वगैरह में भी वाटर कूलिंग सिस्टम का उपयोग होता है, तो वहाँ पर ये जो पार्ट है वाटर कूलिंग सिस्टम, इंजन की वाटर कूलिंग सिस्टम, ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। गुड इवनिंग सभी को, राम राम, ठीक है, सभी का स्वागत है। चलिए, ये इंजन वाले टॉपिक में ही काफ़ी दिन हो गया, बाकी कब होगा? तो भाई अब क्या करूं मैं, आप अपना सिलेबस उठा के देख लो, कोई भी बुक उठा के देख लो, सब में इंजन का टॉपिक दिया हुआ है। हालांकि अब उन्होंने दो लाइन में दिख दिया तो उसमें मेरी क्या गलती है यार, वो टॉपिक तो पढ़ाने में थोड़ा बहुत समय लगेगा ही। तो इंजन को आप अच्छे से समझ लो। उसके बाद मैंने आपको जैसा कि पहले लेक्चर में बताया था, क्लच हो गया, सस्पेंशन सिस्टम हो गया, ठीक है, गियर बॉक्स हो गया, और उसके बाद हमारा ब्रेकिंग सिस्टम हो गया, और जो मिसलिनियस चीज़ें हैं थोड़ी सी कार वगैरह के जो पार्ट, टायर वगैरह, उसके बाद बचा ही क्या, इंजन ही तो हमारा मेन है। और इसके बाद हमारा जो नॉन टेक्निकल पार्ट आप उसको बोल सकते हैं, ड्राइवर पार्ट, उसको हम लोग शुरू करेंगे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं आपको जो ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी। ज़्यादा कोर्स के लिए आप परेशान मत होइए कब तक चलेगा, बहुत जल्दी मैं आपका कोर्स ख़त्म कर दूंगा, ठीक है। दीपक शर्मा जी आपको भी प्रणाम, ठीक है।
चलिए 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 चलिए, कवर हो जाएगा, कवर हो जाएगा भाई, कवर हो जाएगा। ज़्यादा जल्दबाजी करोगे तो फिर गड़बड़ा जाएगा, फिर बाद में फिर मैसेज करोगे कि आपने जो पढ़ाया उसमें से आया नहीं। थोड़ा सा धैर्य रखो, अभी इक्कीस अक्टूबर की एग्जाम डेट है, बहुत पहले, बहुत इक्कीस अक्टूबर, ऐसा नहीं कि इक्कीस अक्टूबर से दो दिन पहले, बहुत पहले आपका सिलेबस कवर हो जाएगा, प्रैक्टिस भी करा दूंगा क्वेश्चंस की, ठीक है। चलिए चलिए चलिए, अब देखिए Engine Cooling System के बारे में हम लोग यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। Engine Cooling System के बारे में हम लोग यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। तो जैसा कि पिछले लेक्चर में ही मैंने आपको बताया था, पिछले लेक्चर में ही मैंने आपको बताया था कि जब हमारा फ्यूल, फ्यूल का दहन होता है, फ्यूल का दहन होता है तो तापमान कितना पहुंच जाता है, तापमान हमारा पहुंच जाता है बाईस सौ से, बाईस सौ से पच्चीस सौ डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। और जो कि हमारे जो धातुएं होती हैं जिससे हमारा, आ, पिस्टन का, पिस्टन, सिलेंडर, ये सभी पार्ट जिससे बने होते हैं, उनके तापमान से कहीं ज़्यादा होता है। मैंने आपको लोहे का तापमान पिछले, आ, लेक्चर में बताया था, जो कि कितना होता है पंद्रह सौ उनतालीस, और ये तापमान कितना है बाईस सौ से पच्चीस सौ। तो कूलिंग करना बहुत ज़रूरी है, और कूलिंग भी कैसी होनी चाहिए, इफेक्टिव होनी चाहिए, ऐसा नहीं बस नाम मात्र की आप कूलिंग कर रहे हो, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे पहला पॉइंट देख लीजिए, इंजन को ऑपरेटिंग टेम्परेचर पर रखने के लिए। यहाँ पे मैं आपको सबसे क्लियर कर दूं कि ऑपरेटिंग टेम्परेचर ये आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऑपरेटिंग टेम्परेचर कि इंजन का जो ऑपरेटिंग टेम्परेचर है वो क्या होता है। मैंने कि पिछले लेक्चर में आपको बताया था कितना होता है, एक सौ नब्बे से एक सौ नब्बे से दो सौ बीस डिग्री फारेनहाइट होता है, और सत्तर से नब्बे डिग्री सेंटीग्रेड के बीच इंजन का ऑपरेटिंग टेम्परेचर होता है। कूलिंग सिस्टम का मतलब ये नहीं कि कूलिंग करता जाए, कूलिंग करता जाए और हमारे इंजन की दक्षता को ही कम कर दे कूलिंग करते करते। इसलिए बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है कि ऑपरेटिंग टेम्परेचर यानी कि जिस, जिस तापमान की इंजन को चलने के लिए आवश्यकता है उस तापमान पर हमारे इंजन को रखा जाए, ठीक है। कूलिंग सिस्टम का प्रयोग किया था, सिंपल चीज़ें हैं। वाटर कूलिंग सिस्टम में इंजन की गर्मी को, ठीक है, इंजन की गर्मी या हीट को, हीट को, हीट को कम करने के लिए, कम करने के लिए पानी का प्रयोग किया जाता है। वाटर कूलिंग सिस्टम का जो मेन तत्व है वो क्या है हमारा, वो है हमारा पानी। वो क्या है हमारा पानी। अब देखिए आगे हम लोग बढ़ेंगे, टाइप्स ऑफ हेडिंग डालेंगे आप, types of water cooling system, types of water cooling system, ठीक है, types of water cooling system. मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताए थे, थोड़ा सा लिख लीजिए। होते तो कई हैं, evaporative type, high pressure type, लेकिन पढ़ना आपको दो ही है, दो ही है, ठीक है। कौन कौन सा? पहला होता है हमारा, पहला होता है हमारा प्राकृतिक, प्राकृतिक जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, थर्मोसाइफन। थर्मो, यहाँ पे बोर्ड में थोड़ी दिक्कत हो रही है, जिसे हम लोग बोलते हैं थर्मोसाइफन, ठीक है। फिर से लिखता हूं मैं क्योंकि बोर्ड में थोड़ी सी दिक्कत हो रही है। यहाँ पर क्या होता है, प्राकृतिक या थर्मोसाइफन सिस्टम, थर्मोसाइफन, ठीक है। और दूसरा हमारा क्या होता है, पंप टाइप, पंप टाइप। और पंप टाइप के अंदर ही हमारा क्या आता है, थर्मोस्टैटिक रेगुलेटर। तो आप इसमें लिखेंगे thermostatic, thermostatic regulator, regulator water cooling system, thermostatic regulator water cooling system. यानी कि जो हमारा पंप सिस्टम है इसमें देखिए क्या है, पानी को जैकेट और अन्य पार्ट्स में फ्लो कराने के लिए, रेडिएटर वगैरह में फ्लो कराने के लिए हम लोग किसी भी तरह का पंप का प्रयोग नहीं करते हैं। इसमें हम लोग क्या करेंगे, पंप का प्रयोग करेंगे। और पंप वाले सिस्टम में ही अगर हम क्या कर दें, थर्मोस्टेट लगा दें, तो वो हमारा कैसा सिस्टम हो जाएगा, thermostatic regulator water cooling system. तो इन्हीं दो के बारे में पढ़ना है और जो प्रश्न आपका बनेगा इन्हीं से बनेगा, ठीक है। संजीव सर कहाँ गए, तो संजीव सर की क्लास पेड वाले जो आपके आ, पेड एप्लीकेशन है वहां पर चलती है, ठीक है। चलिए चलिए, तो अब यहाँ पे देखिए जो हम लोगों को सबसे पहले पढ़ना है, जो सबसे पहले पढ़ना है, ये प्रकार मैंने आपको बता दिए। जो यहाँ पे सबसे पहला पढ़ना है वो है थर्मोस्टैटिक, जो सॉरी जो सबसे पहले पढ़ना है वो पढ़ना है हमको थर्मोसाइफन के बारे में। किसके बारे में पढ़ना है भैया, थर्मोसाइफन के बारे में पढ़ना है। अब देखिए ये आपका क्या दिखाया गया है, सिलेंडर वाटर जैकेट, यानी कि इस ये जो आपको पार्ट दिख रहा है इसी के अंदर क्या होंगे, हमारे सिलेंडर होंगे। इस तरीके से चार सिलेंडर इंजन होगा तो चार होंगे, छह सिलेंडर इंजन होगा तो छह होंगे। और उसके चारों तरफ एक मतलब खांचा टाइप का बना रहेगा जिसके अंदर क्या होगा, पानी का फ्लो होगा। ये हमारा है अपर होज पाइप कनेक्शन, ये वाला पार्ट है अपर टैंक, ये है हमारा रेडिएटर, ये है लोअर टैंक और ये है हमारा फैन, ठीक है। अब देखिए लोअर होज पाइप है, ये फैन। अब देखिए यहाँ पर पानी का प्रवाह होगा कैसे, देखिए यहाँ पे साइंस को समझिए, मैं पेज एक ऐड कर लेता हूँ। आपने एक फार्मूला देखा होगा, आपने एक फार्मूला देखा होगा भैया, फार्मूला क्या होता है, घनत्व इक्वल टू होता है, घनत्व इक्वल टू होता है मात्रा बटे मात्रा बटे आयतन। घनत्व इक्वल टू क्या होता है, मात्रा मात्रा बटे आयतन। अब देखिए जब पानी गर्म होता है, जब पानी क्या होता है, गर्म होता है, तो उसका आयतन क्या होता है, बढ़ता है। यानी कि ये वाला जो पार्ट है, जब पानी गर्म होगा तो वो फैलेगा, उसका आयतन बढ़ेगा, तो उसका जो घनत्व है भैया वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा।
घनत्व कम हो जाएगा तो जो गर्म पानी है वो ठंडे पानी से ऊपर की तरफ उठ जाएगा। जो गर्म पानी है वो ठंडे पानी से ऊपर की तरफ उठ जाएगा। तो पहले आप एक लाइन में आपको इसमें लिखवा देता हूं, उसके बाद तब आपको समझाता हूं, ठीक है। तो आप इसमें लिखेंगे यह विधि, यह विधि इस प्रकार, ये थर्मोसाइफन का है, आप ऊपर हेडिंग डाल लीजिएगा। यह विधि इस प्रकार डिजाइन की जाती है, डिजाइन की जाती है, जाती है कि विभिन्न तापक्रम पर, विभिन्न, विभिन्न, क्योंकि थोड़ा सा लंबी क्लास है इसलिए मैं कमेंट्स पर ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहा हूं, तो आप लोग उसको समझ लीजिएगा, ठीक है। हमें खुद भी पढ़ना होता है भाई, तो आप क्लास मत लो और उसके नेक्स्ट दिन आप क्लास ले लो। आज जैसे आपने क्लास नहीं ली, आप अगर आज आपको पढ़ना है तो आप आज क्लास मत लो, नेक्स्ट डे ये वाली क्लास देख लेना, ठीक है। कोई ज़रूरी थोड़ी है कि आप आज ही देखो। तो यह विधि इस प्रकार डिजाइन की जाती है कि विभिन्न तापक्रम पर, तापक्रम पर पानी के, पानी के घनत्व में, पानी के घनत्व में परिवर्तन होने पर, घनत्व में परिवर्तन होने पर, होने पर पानी का परिचालन, पानी का परिचालन या जिसे हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं सर्कुलेशन, ठीक है, इसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं, सर्कुलेशन, स्वतः होता रहे, स्वतः होता रहे, ठीक है। ये चीज आपको समझ में आई। यानी कि जब पानी गर्म होगा, गर्म होगा तो उसका आयतन बढ़ेगा, आयतन बढ़ेगा तो घनत्व घटेगा, जब घनत्व घटेगा तो गर्म पानी ऊपर की तरफ उठेगा, और भैया जब ऊपर की तरफ उठेगा तो यहाँ से, यहाँ पे क्योंकि चारों सिलेंडर लगे हुए हैं, इसके चारों तरफ वाटर जैकेट लगी हुई है, जब सिलेंडर में हमारा फ्यूल का दहन होगा तो हमारा क्या होगा, उष्मा निष्कासित होगी, यानी कि हीट उत्पन्न होगी, और जब हीट उत्पन्न होगी तो ये पानी क्या करेगा, उस हीट को एब्जॉर्ब करेगा। जब ही इस हीट को एब्जॉर्ब करेगा तो आयतन में वृद्धि होगी, घनत्व में कमी होगी, और गर्म पानी यहाँ से ऊपर उठेगा, और इस तरीके से गर्म पानी ऊपर उठेगा और यहाँ से क्या होगा, यहाँ से फ्लो होके कहाँ पर जाएगा, रेडिएटर में जाएगा। ये रेडिएटर में जाएगा। रेडिएटर के अंदर क्या लगी होंगी, रेडिएटर के अंदर कुछ इस तरीके से ट्यूब्स लगी होती हैं, इस तरीके से, जैसे मैं आपको दिखा रहा हूं ट्यूब्स, इस तरीके से क्या लगी होंगी, ट्यूब्स लगी होंगी, और इन ट्यूब्स के अंदर से आएगा, और इस ट्यूब्स की, इस ट्यूब के ऊपर क्या लगी होगी, फिन्स लगी होगी, जो कि मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया था। जैसे कि आप देखेंगे कि यहाँ पर पाइप का एरिया थोड़ा कम है, तो पाइप की सतह का क्षेत्रफल बढ़ाने के लिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा हीट बाहर ट्रांसफर हो सके, फिन्स में ट्रांसफर हो सके और फिर फिन्स से वायुमंडल में ट्रांसफर हो सके, उसके लिए यहाँ पे फिन्स का भी उपयोग यहाँ पर भी किया जाता है। तो क्या करेगा, यहाँ से पानी आएगा, उष्मा को ट्रांसफर करेगा, यहाँ से फिर ठंडा हो जाएगा और ठंडा पानी क्या होगा, फिर यहाँ पर आएगा इंजन, जो कि जो वाटर जैकेट है वहां पर आएगा। ठीक है, नहीं जाएगा भाई, नहीं जाएगा। अब एक दो क्वेश्चन की गारंटी नहीं ले सकता, बस आप अभी मन लगा के पढ़ो यार, मन लगा के पढ़ते क्यों नहीं, मन लगा के पढ़ो, फिर एक कोई बुक उठाओ या कोई मॉक टेस्ट उठाओ, उस मॉक टेस्ट को दो। अगर आपके उस मॉक टेस्ट में अच्छे नंबर आ रहे हैं मेरी क्लास लेने के बाद, तो आप खुद डिसाइड कर लो कि इससे बाहर जाएगा कि नहीं। मैं क्यों बताऊं कि इससे बाहर जाएगा कि नहीं, ठीक है। आप मेरी पूरी क्लास कर लो, उसके बाद आप कोई मॉक टेस्ट दो कहीं से भी, किसी भी चैनल का, कोई हमारा नहीं कि आपको लगे कि हाँ जी इन्होंने जो पढ़ाया है वही मॉक टेस्ट दे रहे हैं। किसी भी चैनल का उठाओ, कोई बुक उठाओ, उसका मॉक टेस्ट दो और फिर उसके बाद खुद जज करो कि जो मैं पढ़ा रहा हूं उसमें से क्वेश्चन आएगा कि नहीं, ठीक है। चलिए अब यहां से जब ठंडा पानी आएगा, फिर गर्म होगा, फिर ऊपर की ओर जाएगा। अब देखिए कुछ पॉइंट मैं आपको यहीं पर बता देता हूं जो कि आपके लिए क्या है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला प्रश्न पूछता है कि रेडिएटर में पानी का जो फ्लो होता है वो कहाँ से कहाँ होता है। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं रेडिएटर में जो पानी का फ्लो हो रहा है, भैया इस तरीके से ज्यादा लिखना ना पड़े, बस इस तरीके से फिगर को आप बनाना सीख जाएंगे तो लिखने की आपकी जो आवश्यकता है वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो ज्यादा ज्यादा आपको लिखना ना पड़े, इस तरीके से आप इशारों इशारों में ऐसे फिगर बना लिया करिए। और इसीलिए इसीलिए मैं आपको इस तरह के डायग्राम लाता हूं, नहीं तो मैं आपको बाइक वाला या गाड़ी वाला दिखा दूंगा तो आपको समझ में ही नहीं आएगा कि कहाँ क्या लगा हुआ है, कैसे कहाँ पा, पानी फ्लो हो रहा है। इसीलिए मैं इस डायग्राम को सिंपल रखने का प्रयास करता हूं ताकि आप उसको अपनी कॉपी में बना सकें। पहला प्रश्न यहां से बनता है कि जो रेडिएटर में पानी का फ्लो होता है वो कहां से होता है, ऊपरी टंकी से निचली टंकी की ओर होता है, पहला प्रश्न। दूसरा प्रश्न क्या बनता है कि जो ये ट्यूब्स बनी होती हैं, आपसे दूसरा प्रश्न पूछेगा जो रेडिएटर ट्यूब्स बनी होती हैं वो किसकी बनी होती हैं, वो बनी होती हैं पीतल या तांबा, पीतल या तांबा। ये दूसरा प्रश्न है कि जो तांबा क्या है, उष्मा का अच्छा सुचालक है, यानी कि ज्यादा से ज्यादा हीट को ट्रांसफर कर सकता है। पीतल, पीतल भी ठीक ठाक है। तो तांबा, जब आप दूसरा प्रश्न आपसे पूछेगा जो रेडिएटर ट्यूब्स होती हैं वो किसकी बनी होती हैं, वो बनी होती है पीतल या तांबा की। अब आपसे पूछेगा कि वाटर जैकेट कहाँ होती है, वाटर जैकेट कहाँ होती है, तो आप क्या बताओगे, आप क्या बताओगे, cylinder, cylinder block, cylinder block and head के चारों ओर, हेड के चारों ओर क्या होती है हमारी? वाटर जैकेट बनी होती है। थोड़ा सा आप समझ लेना, ठीक है। अगला प्रश्न जो आता है फैन से आता है। ये फैन जो लगा हुआ है, आपसे प्रश्न पूछ सकता है इस फैन को चलाने के लिए किस तरह की बेल्ट का उपयोग किया जाता है, तो आप क्या बताओगे भैया? इस तरह इस इस फैन को चलाने के लिए वी बेल्ट का प्रयोग किया जाता है। अभी मैं पॉइंट के माध्यम से आपको सारी चीजें लिखाऊंगा, परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। बस अभी जो समझा रहा हूं उसको थोड़ा सा समझते जाइए। थर्मोस्टेट कहाँ वर्क आया, थर्मोस्टेट कहाँ वर्क आया भैया? ये थर्मोसाइफन सिस्टम है। जब मैं आपको पंप सिस्टम पढ़ाऊंगा तब वहां पे थर्मोस्टेट आएगा। इसमें किसी भी तरह का थर्मोस्टेट उपयोग अभी नहीं किया जा रहा है। जब आगे वाला हमारा फिगर आएगा जहां पर पंप का उपयोग किया जाता है, वहां पर थर्मोस्टेट का उपयोग किया जाता है। परेशान मत होइए, प्लीज बुक से भी पढ़ना है भाई। कितनी बार बताऊं मैं आपको कि आप एक बार मेरा वीडियो देखो, जाके कोई मॉक लगाओ, वहां पे अगर अच्छे स्कोर आ रहे हैं तो बुक से पढ़ने की जरूरत नहीं है। और अगर आपको लगता है कि आप वहां अच्छा स्कोर नहीं कर पा रहे हो तो बुक से भी पढ़ो। पढ़ना कोई काटेगा यार थोड़ी, अगर कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो तो जितना पढ़ोगे उतना अच्छा है, ठीक है। दयाल भाई थर्मोस्टेट, हाँ बिल्कुल थर्मोस्टेट अलग से लगता है। तो ये सिस्टम आपको समझ में आया कि नहीं? आपसे अगर मैं कहूँ आप इसको अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हो कि नहीं? थर्मो थर्मोसाइफन सिस्टम ऐसा सिस्टम होता है जहां पर सर्किट में, ये क्या है एक तरह से पूरा क्लोज्ड सर्किट है, सर्किट में पानी का परिचालन विभिन्न तापक्रम पर पानी के घनत्व परिवर्तन के कारण होता है, ठीक है। यहां पे किसी भी तरह का पंप का भी उपयोग नहीं किया जाता है। बाकी चीजें मैंने आपको यहां बताई। तो थर्मोसाइफन सिस्टम समझ में आया कि नहीं? पानी का कैसे परिचालन होगा? आयतन कम, आयतन ज्यादा हो जाएगा पानी जब गर्म होगा, घनत्व तो कम हो जाएगा, घनत्व तो कम होगा तो गर्म पानी ऊपर उठेगा, ऊपर पानी उसके बाद रेडिएटर में जाएगा। रेडिएटर का काम क्या होता है? पानी को ठंडा करना, ये भी प्रश्न पूछेगा। रेडिएटर का काम क्या होता है भैया? पानी को ठंडा करना, पानी को ठंडा करना रेडिएटर का काम होता है। फिर यहाँ से ठंडा पानी नीचे से फिर जैकेट में आएगा, फिर हीट को एब्जॉर्ब करेगा, फिर हीट को एब्जॉर्ब करेगा और उसके बाद क्या होगा, उसके बाद फिर से यहाँ पे इस तरीके से चलेगा। तो ये होता है हमारा थर्मो थर्मोसाइफन सिस्टम। चलिए अब आगे वाले सिस्टम की तरफ हम लोग बढ़ते हैं, आगे वाले सिस्टम की तरफ बढ़ते हैं जो कि है हमारा थर्मोस्टेटिक वाटर कूलिंग सिस्टम। अब देखिए पंप का उपयोग जिसमें करेंगे उसे पंप सिस्टम बोल देंगे। अगर हम यहां से थर्मोस्टेट हटा दें, कहाँ है ये थर्मो, ये है थर्मोस्टेट, ये है हमारा थर्मोस्टेट। अगर हम यहां से क्या करें, थर्मोस्टेट को हटा दें तो इसे इसे क्या बोलेंगे, पंप सिस्टम बोलेंगे। थर्मोस्टेट लगा दिया, पंप भी लगा दिया तो थर्मोस्टेटिक रेगुलेटर सिस्टम बोलेंगे। तो परेशान होने की आवश्यकता नहीं है कि बुक में तो पंप भी पढ़ाया है, आपने सिर्फ थर्मोस्टेट पढ़ाया। बस यहाँ से थर्मोस्टेट हटा दो, पंप लगा दो, तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, pump system, pump water cooling system. और पंप के साथ साथ थर्मोस्टेट भी लगा दिया तो thermostatic regulator water cooling system. ठीक है, इसी के बारे में आपको पढ़ना है।
अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे एक पॉइंट छूटा हुआ है इस फिगर में, मैंने कई फिगर देखे लेकिन वहाँ पे दिखा नहीं। यहाँ पे आप एक पॉइंट और लिख लीजिएगा, यहाँ पे लगी होती है प्रेशर कैप। यहाँ पे भैया क्या लगी होती है, रेडिएटर, रेडिएटर प्रेशर कैप, ठीक है। देखिए अब इसकी संरचना को समझिए। इधर से हम लोग चलते हैं, इधर से देखिए क्या होगा, ये हमारा इंजन है पूरा दिखाया गया है। ये चारों तरफ, ये जो चारों तरफ दिखाई गई है ये क्या है, वाटर जैकेट। फिगर अच्छे से दिख रहा है क्या? पैसेज क्या होता है, पैसेज क्या होता है बताऊंगा भाई, बताऊंगा। पैसेज क्या होता है बताऊंगा। ठंडा कैसे करता है, ठंड एक लोग पूछ रहे हैं सर ठंडा कैसे करता है, भाई पानी है, आग जल रही है या कोई चीज़ गर्म है, आप उस पर पानी डालोगे तो वो ठंडा हो जाएगी, क्योंकि पानी का जो उष्मा स्थानांतरण गुणांक होता है, उष्मा को खींचने का गुणांक होता है, वो क्या होता है, ज़्यादा होता है। अब मैं आपको बताऊंगा कि कूलिंग सिस्टम की आवश्यकता पड़ती क्यों है, उसको समझ लीजिए। लास्ट में मैं आपको पाँच मिनट का टाइम दूंगा प्रश्न पूछने के लिए, तो आप उसमें प्रश्नों को पूछ लीजिएगा। अभी आपका ध्यान सिर्फ यहाँ पर चीज़ों को समझने पर होना चाहिए, ठीक है। ये देखिए हमारा सिलेंडर है, सिलेंडर के चारों ओर वाटर जैकेट लगा हुआ है। वाटर जैकेट से पानी क्या होगा, गर्म होगा, गर्म होके जाएगा यहाँ पर थर्मोस्टेटिक वाल्व में। कहाँ पे जाएगा भैया, थर्मोस्टेटिक वाल्व में, ठीक है। अब यहाँ पे फंक्शन समझिए कि थर्मोस्टेटिक वाल्व का काम क्या है। तो यहाँ पे इसका काम होता है, इसका काम होता है इंजन को, इंजन को, इंजन का कार्यकारी तापमान, कार्यकारी यानी कि वर्किंग, वर्किंग टेम्परेचर, कार्यकारी तापमान क्या करना, बनाए रखना। और कार्यकारी तापमान मैंने आपको क्या बताया था, 70 से 90 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच बीच में होता है, और फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट करोगे 190 से 220 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है, ठीक है। तो अब देखो भैया यहाँ पे ये थर्मोस्टेट लगा है। अब ये क्या काम करेगा, जब यहां से वाटर जैकेट से पानी आएगा तो पानी के टेम्परेचर को क्या करेगा, चेक करेगा। और अगर पानी का टेम्परेचर 80 डिग्री सेंटीग्रेड, 80 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक है, तब ये इसको क्या करेगा, रेडिएटर में भेजेगा। अगर क्या है, पानी का टेम्परेचर 80 डिग्री, किसी किसी बुक में 75 मिलेगा, 77 मिलेगा, 80 मिलेगा, 85 मिलेगा, तो परेशान नहीं होना, ठीक है, क्योंकि ये हर बुक में या हर वेबसाइट पे आपको अलग मिलेगा, क्योंकि फिक्स नहीं होता भाई। एक आपको ये समझना पड़ेगा कि ये एक टेक्निकल टर्म है, ये एक रेंज होती है। आप जितनी बुक देखोगे वहां पर आपको ये अलग-अलग मिलेगा, तो थोड़ा सा रेंज में मिला के समझ लेना, नहीं तो मैं यहाँ पे 77 बता दूंगा तो आप कहोगे कि उस बुक में तो 80 लिखा था। तो ये एक रेंज में होता है 77 से 70 से 90 के बीच में, तो इसको समझ लेना, इसलिए परेशान ना होना कि गुरुजी ने गलत बताया, ठीक है। टेक्निकल चीजें ऐसी ही होती हैं, रेंज में होती हैं, क्योंकि आप इसको फिक्स नहीं कर सकते हो, ठीक है।
तो 80 डिग्री सेंटीग्रेड से अगर ज़्यादा टेम्परेचर हुआ तो कहाँ पे भेज देगा, रेडिएटर में पानी को ठंडा होने के लिए भेज देगा। क्योंकि जो इंजन का कार्यकारी तापमान रखना है वो हमको कितना रखना है, 70 से 90 डिग्री सेंटीग्रेड रखना है। और अगर पानी क्या हुआ 80 डिग्री सेंटीग्रेड से कम गर्म हुआ तो क्या करेगा ये जो जिसे बोलते हैं बाईपास पाइप, जिसे आप लोग शायद पैसेज भी कर रहे हैं, इसे बोलते हैं बाईपास पाइप या इसे बोलते हैं बाईपास वे। इस रास्ते के सहारे क्या कर देगा, फिर से यहां पर इंजन में भेज देगा। यानी कि क्योंकि अगर क्या करेगा 80 डिग्री से फिर ठंडा करके भेजेगा तो इंजन का जो कार्यकारी तापमान है, इंजन का जो कार्यकारी तापमान है वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो इंजन हमारा फिर सही से काम नहीं करेगा, क्योंकि इंजन को हमको ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, इंजन को एक कार्यकारी तापमान पर बनाकर रखना है। तो 80 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा हुआ, काम कैसे करता है थर्मोस्टेट, अब आप पूछ सकते हो, ये प्रश्न पूछ सकते हो कि थर्मोस्टेट कैसे काम करता है। तो यहां पर एक वैक्स लगा होता है, वैक्स आप बोल सकते हो या कोई इस तरह का लिक्विड बोल सकते हो, जो कि 80 से 100 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच क्या हो जाता है, वाष्पित हो जाता है, यानी कि वाष्प में बदल जाता है। और जब वाष्प में बदलेगा तो यहां से इसको रास्ता मिल जाएगा, और जब 80 डिग्री सेंटीग्रेड से कम टेम्परेचर रहेगा तो ये वाष्प में बदलेगा ही नहीं। इस पानी को क्या करेगा, यहां से ट्रांसफर कर देगा, फिर इंजन में भेज देगा, इंजन में फिर यही पानी घूमता रहेगा। और जब पानी एक सौ अस्सी, अ, सॉरी, अस्सी डिग्री सेंटीग्रेड से क्या होगा, अधिक होगा, तब यहाँ पे रेडिएटर में आएगा। रेडिएटर में यहाँ पे फिर वही ट्यूब्स वगैरह लगी होंगी, फिन्स लगी होंगी, यहाँ पर ये पानी को ठंडा करेगा और ठंडा करने के बाद फिर क्या करेगा, इंजन सिलेंडर में भेजेगा। बताइए इतना समझ में आया कि नहीं, इतना थर्मोस्टेट समझ में आया कि नहीं? Upper tank, radiator tube, lower tank, filler cap, filler cap से हम लोग क्या करेंगे, नहीं नहीं खा लूंगा खा, यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या होगा, फिलर कैप लगी होगी, फिलर कैप लगी होगी और फिलर कैप क्या करेगी, पानी को पा, यहाँ से हम लोग पानी को डालेंगे। प्रेशर कैप क्या काम करेगी, प्रेशर कैप पानी के प्रेशर को बढ़ाने का काम करेगी, जिससे कि क्या होगा, उसका बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाएगा, जिससे कि हमारा पानी उबले नहीं। सारी चीजें मैं लिखाऊंगा। बताओ ये जो मैंने बताया थर्मोस्टेट का, ये समझ में आया कि नहीं, पहले इतना बताओ, पहले इतना बताओ कि ये जो थर्मोस्टेट का मैंने आपको, अ, समझाया फंक्शन, ये समझ में आया कि नहीं, ये समझ में आया कि नहीं, इसको बताओ। बाकी इसके बाद पार्ट्स के बारे में, इसके, इसमें कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं जो आपके लिए जानना जरूरी है, वो सारा कुछ मैं ब-, बताऊंगा। पहले ये बताओ थर्मोस्टेट का काम क्या होता है, ये आपको समझ में आया कि नहीं, बताइए, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट परेशान रहता है कि थर्मोस्टेट क्या है, कैसी क्या काम होता है, सारी चीज़ें उसके मन। एक बार और बता दो, ठीक है, बता देता हूँ भाई, जल्दी से बता देता हूँ।
पानी कहाँ से आ गया? अरे यार फिलर कैप से पानी। अब आप समझिए, मान लीजिए आप गाड़ी लेके जा रहे, अच्छा आपने कभी सोचा कि Engine Cooling System बनाने की आवश्यकता ही क्यों पड़ी? हम अपना बाइक या फोर व्हीलर कहीं रोक दें और पानी इंजन पे डाल दें, ठंडा हो जाए, तो भाई ऐसा तो होता नहीं है। हमें क्या काम, हम ऐसा सिस्टम करते हैं कि जिससे हम एक बार, ये फिलर कैप है, फिलर कैप से रेडिएटर में पानी भर दोगे और उसके बाद यही पानी ठंडा होगा, फिर गर्म होगा, फिर ठंडा होगा, फिर गर्म होगा। ऐसा तो है नहीं कि एक बार पानी गर्म हो जाएगा और फिर आप गर्म पानी बाहर निकालोगे, फिर उसको उसमें ठंडा पानी डालोगे और फिर हमारा इंजन ठंडा होगा, फिर पानी गर्म हो जाएगा, फिर उसको बाहर फेंकोगे, फिर ठंडा पानी डालोगे, तो ऐसा तो है नहीं। तो कूलिंग सिस्टम बनाने की आवश्यकता इसीलिए पड़ी कि हमारा वही पानी, एक बार पानी हमने इसमें भर दिया, हालाँकि जब ज़्यादा दिन हो जाते हैं तो पानी फिर से भरना पड़ता है, ठीक है, तो पानी वही हमारा पानी सर्कुलेट होता रहे, हमारा इंजन ठंडा होता रहे और हमको किसी भी तरह की जो समस्या है वो फेस ना करनी पड़े, ठीक है। दोबारा बता दो, देखो भाई इंजन आप एक आप सी, सिंपल लैंग्वेज में समझो, आप कभी बाइक स्टार्ट करते हो या फोर व्हीलर स्टार्ट करते हो ठ-, ठंडी के दिनों में, तो वो जल्दी स्टार्ट नहीं होती। यानी कि ये चीज़ तो आपको समझ में आ गई कि इंजन को बहुत ज़्यादा ठंडा भी हमको नहीं करना है, ये चीज़ समझ में आई कि नहीं? यानी कि आपको ये चीज़ तो पता है ना कि ठंड के दिनों में हमारी बाइक आसानी से स्टार्ट नहीं होती। तो सेम वही चीज़ है कि अगर यहाँ पर भी हम इंजन को, कूलिंग सिस्टम का मतलब ये नहीं कि हम इंजन को इतना ठंडा कर दें कि इंजन की जो एफिशिएंसी है वो क्या हो जाए, कम हो जाए। हमको उसको ठंडा उतना ही करना है जितना उसके लिए क्या है, सही है। तो हमने बैठा दिया यहाँ पे एक मंत्री, यहाँ पे एक मंत्री जिसको हम लोग बोलते हैं थर्मोस्टेट। थर्मोस्टेट का काम यह है कि इंजन को कार्यकारी अवस्था में रखना, कार्यकारी तापमान यानी कि जो इंजन के लिए सही टेम्परेचर है उसको मेंटेन करके रखना। अगर ये यहाँ पे थर्मोस्टेट ना होता, मान लीजिए थर्मोस्टेट मान लीजिए ना होता और आपका कूलिंग सिस्टम बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है, यहाँ से पानी का फ्लो लगातार होता जा रहा है, लगातार होता जा रहा है और इंजन का जो टेम्परेचर है वो लगातार कम होता जा रहा है, तो उससे इंजन की दक्षता भी कम हो सकती है। तो इस वजह से यहाँ पे ये मंत्री बैठा रहेगा और पानी से कहेगा भैया कि जब तुम 80 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा उधर से गर्म होके आओगे तभी मैं तुमको ठंडा करने के लिए रेडिएटर में भेजूंगा, और अगर 80 डिग्री सेंटीग्रेड से तुम्हारा तापमान गर्म है तो तुमको फिर झोंक दूंगा उसी भट्टी में गर्म होने के लिए। ये काम होता है थर्मोस्टेट का, ये काम होता है थर्मोस्टेट का, ठीक है, ये काम होता है थर्मोस्टेट का। चलिए ये चीज आपको समझ में आ गया। तो अब हम लोग देखते हैं इंजन के, ये देखिए ये जो सिस्टम है ये भी समझ लीजिए दूसरा फिगर के माध्यम से। यहाँ पे देखिए सिलेंडर है, यहाँ पे क्योंकि थर्मोस्टेट यहाँ पे लगा हुआ है, यहाँ पे अब आपको ये भी मैं प्रश्न पूछूं कि थर्मोस्टेट कहाँ पे लगा होता है, तो आप क्या बताओगे?
थर्मोस्टेट कहाँ पे लगा होता है? वाटर आउटलेट में, वाटर आउटलेट में। थर्मोस्टेट कहाँ पे लगा होता है? वाटर आउटलेट में लगा होता है। यहाँ से पानी आएगा, फिर रेडिएटर में जाएगा। यहाँ पे देखिए प्रेशर रिलीज कैप, जिसे हम लोग प्रेशर कैप भी बोलते हैं, यहाँ पे आएगा, यहाँ पे फैन लगा हुआ है। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि जिसके लिए, जिसके लिए मैंने इस प्रस-, इस फिगर को शामिल किया है, यहाँ पे आपको हवा की डायरेक्शन दिखाई गई है इस तरीके से, यानी कि हवा कैसे फ्लो हो रही है, हवा कैसे फ्लो हो रही है, ये प्रश्न पूछता है। तो अगर मैं आपसे पूछूं, अगर मैं आपसे पूछूं तो आप क्या बताएंगे? ये पंखा हवा को इस रेडिएटर पे फेंक रहा है या ये पंखा हवा इस हवा को रेडिएटर पे खींच रहा है, ये बताइए। यानी कि जो हवा का फ्लो है, जो हवा का फ्लो है वो कैसा है बताइए, वो कैसा है बताइए। ये इसमें जो हवा का फ्लो है कैसा हो रहा है, क्या हवा इधर से इधर जा रही है या रेडिए, ये जो फैन है ये रेडिएटर के ऊपर से क्या कर रहा है, हवा को खींच, खींचने का काम कर रहा है। रेडिएटर के ऊपर से क्या कर रहा है, हवा को खींचने का काम कर रहा है। ऐसा क्यों होता है भैया? क्योंकि इसमें फिन्स लगी होती हैं, फेंकेगा, अगर इसके ऊपर फेंकेगा तो हवा टकरा के इधर उधर हो जाएगी, लेकिन जब खींचेगा तो यहाँ से हवा क्या होगी, ज़्यादा हवा अंदर की ओर आएगी और रेडिएटर को ठंडा करने का काम करेगी। खींच रहा है तो यही प्रश्न आपसे पूछता है कि कैसे, कैसे जो रेडिएटर फैन है वो हवा को कैसे व्यवहारित करता है, कैसे व्यवहारित करता है, तो आप क्या बताओगे, आगे से पीछे की ओर। क्या प्रश्न पूछेगा कि जो रेडिएटर फैन है वो हवा को कैसे व्यवहारित करता है, तो आप क्या बताओगे, आगे से पीछे की ओर व्यवहारित करता है। ये प्रश्न आपसे पूछा जाता है। चलिए पानी का फ्लो आप यहाँ पे देख लो, ऊपर ट-, ऊपरी टंकी से क्या होगा, निचली टंकी की ओर। अब हम लोग पढ़ते हैं इसके पार्ट्स की तरफ। अब हम लोग बढ़ते हैं इसके पार्ट्स की तरफ कि वाटर कूलिंग सिस्टम के विभिन्न भाग कौन-कौन से होते हैं। वाटर कूलिंग सिस्टम के जो विभिन्न भाग होते हैं कौन-कौन से होते हैं। पहला हमारा क्या होता है, थर्मोस्टेट वाल्व। दूसरा होता है हमारा प्रेशर कैप, तीसरा होता है हमारा ओवरहेड टैंक, चौथा होता है हमारा एंटी फ्रीज मटेरियल, पांचवा होता है रेडिएटर, छठवां होता है हमारा रेडिएटर फैन, सातवां होता है हमारा फैन बेल्ट और आठवां होता है हमारा वाटर पंप। ठीक है, इतने जो हमारे वाटर कूलिंग सिस्टम में इतने कंपोनेंट्स उपयोग होते हैं। अब हमको क्या करना, sir fan radiator fan radiator fan किससे ऑपरेट होता है भाई? क्रैंक शाफ्ट से कर सकते हैं, या जो मैंने आपको सुपर चार्जर से बताया था उससे कर सकते हैं, किसी से भी, आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप उसको क्रैंक शाफ्ट से पावर दो, कैम शाफ्ट से चलाओ, वैसे कैम शाफ्ट से चलेगा नहीं, क्रैंक शाफ्ट से ही क्या लेता है वो पावर लेता है, क्रैंक शाफ्ट से ही पावर लेता है। होज पाइप भी होते हैं। अरे भाई होज पाइप मतलब क्या यार, पानी को सर्कुलेट कराने के लिए बस एक पाइप है, वो पाइप नहीं पूछेगा भाई, पाइप नहीं पूछेगा आपसे, जो पूछेगा मैं आपको वो बताने का प्रयास कर रहा हूं और आप उस पर ध्यान ही नहीं दे रहे। होज पाइप में क्या पूछेगा बताओ? वो सिंपली एक पाइप है सभी कंपोनेंट को जोड़ने के लिए, जिससे एक सर-, सर्किट कंप्लीट हो सके। ठीक है, कौन सा चैप्टर चल रहा है भाई? अभी इंजन चल रहा है। चलिए चलिए अब हम इन्हीं पार्ट्स के बारे में, अब हम इन्हीं पार्ट्स के बारे में बारी बारी से क्या करेंगे, बारी बारी से पढ़ेंगे। तो पहला आप हेडिंग डाल देंगे थर्मोस्टेट, थर्मोस्टेट पहला हेडिंग डालेंगे थर्मोस्टेट। तो आप इसमें क्या लिखेंगे, आप इसमें क्या लिखेंगे भैया, कहाँ लगा होता है? पहला है आपका थर्मोस्टेट, थर्मोस्टेट कहाँ लगा होता है? तो कहाँ आप ऐसे पॉइंट लगाते जाएंगे, लिखते जाएंगे। कहाँ लगा होता है? वाटर आउटलेट में लगा होता है, वाटर आउटलेट में लगा होता है। अभी मैं समझाऊंगा कि वाटर आउटलेट में कैसे क्या लगा होता है, ठीक है। कार्य क्या होता है इसका, कार्य क्या होता है? कार्य होता है इसका इंजन का, इंजन का कार्यकारी, कार्यकारी तापमान, कार्यकारी तापमान बनाए रखना। क्या करना? इंजन का कार्यकारी तापमान बनाए रखना। अगला इसमें बुक में, कई बुक में प्रश्न मिलता है, उसमें लिखा होता है, तो इसमें लिखा होता है रेडिएटर के, रेडिएटर के, रेडिएटर के पानी को, पानी को अधिक ठंडा होने से रोकना, अधिक ठंडा होने से, होने से रोकना, ठीक है। तीसरा कार्य क्या होता है, जो बुक वगैरह के ऑप्शन में आपको मिलता है, आपको समझ में नहीं आता, उसको लिखिए। इंजन को, इंजन को जल्दी जल्दी गर्म होने की, जल्दी गर्म होने की, होने की अनुमति देना, होने की अनुमति देना। अब भैया ये पॉइंट काफ़ी लड़कों के समझ में नहीं आता कि इंजन को गर्म होना, यानी कि हमारा ये तो कूलिंग सिस्टम का पार्ट है, तो इंजन को गर्म होने की अनुमति कैसे देगा? गर्म होने की अनुमति देगा भैया यहाँ से वाटर को बाईपास करके, यहाँ से क्या करेगा, वाटर को बाईपास कर देगा। अगर हमारा, जिसे मान लीजिए शुरू में आपका इंजन स्टार्ट हुआ, तो शुरू में आप ट्रक ड्राइवर वगैरह को देखें, बस, बस वगैरह को देखें, तो ऐसा नहीं कि तुरंत इंजन स्टार्ट करते हैं उसको चल दिल लेके चल देते हैं। उसके कई रीजन होते हैं, लेकिन उसमें एक रीजन ये भी होता है कि इंजन को थोड़ा सा गर्म होने दिया जाए। इंजन क्या, इंजन के लिए जो उसका कार्यकारी टेम्परेचर है वो मेंटेन हो जाए। तो गर्म होने की अनुमति देगा कैसे, गर्म होने की अनुमति देगा कैसे? अगर यहाँ पे क्या करेगा, डायरेक्ट रेडिएटर में भेजने लगेगा तो हमारा जो है इंजन ठंडा होता रहेगा लगातार, तो जो हमारा कार्यकारी टेम्परेचर है वो जल्दी मेंटेन नहीं हो पाएगा, इंजन का जो वर्किंग टेम्परेचर है वो जल्दी मेंटेन नहीं हो पाएगा। तो यहाँ से क्या करेगा, जब रोक लेगा उसी पानी को बार बार सर्कुलेट करेगा, तो इंजन का जो वर्किंग टेम्परेचर है, इंजन का जो वर्किंग टेम्परेचर है वो क्या होगा, मेंटेन हो जाएगा, मेंटेन हो जाएगा। तो बुक वगैरह में यही लैंग्वेज में लिखा होता है कि इंजन को जल्दी गर्म होने की अनुमति देना, और उसको स्टूडेंट क्या है, पकड़ नहीं पाता है, ठीक है। चलिए चलिए, ये आपको समझ में आ गया, ये आपको समझ में आ गया भैया, थर्मोस्टेट ये समझ में आ गया कि नहीं। इसमें अगला पॉइंट लिखेंगे, ये जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, 80 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक तापमान, 80 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक तापमान, तापमान के पानी को ही, के पानी को ही, पानी को ही रेडिएटर में, पानी को ही रेडिएटर में, रेडिएटर में, रेडिएटर में जाने की, जाने की अनुमति देता है, जाने की अनुमति देता है, ठीक है। तो ये टेम्परेचर, ये टेम्परेचर थोड़ा सा घबराना नहीं, जब बुक वगैरह में लिखेगा कहीं इसका इससे आसपास रहेगा तो वो टेम्परेचर देख लेना। ऐसा नहीं कि गुरुजी आपने गलत बता दिया, मैं पहले भी बता रहा हूँ कि हर जगह ही टेम्परेचर डिफरेंस रहेगा, कहीं 75 रहेगा, कहीं 77 रहेगा, कहीं 85 रहेगा, कहीं 90 रहेगा, तो उसको मैनेज कर लेना। अगर इस तरीके के प्रश्न आएंगे तो ऑप्शन के हिसाब से मैनेज कर लेना, ठीक है। चलिए अब अगले जो हमारा अगला जो कंपोनेंट है उसकी तरफ बढ़ते हैं। आप हेडिंग डाल लेंगे, हमारा क्या है, प्रेशर कैप। हमारा क्या है, दूसरा कंपोनेंट क्या है, प्रेशर, प्रेशर कैप, ठीक है। अब देखिए इसका, इसका कार्य समझिए। आप लोगों ने कुकर यूज किया है जिसमें दाल चावल बनता है, उसका काम क्या होता है, पानी के क्वथनांक को बढ़ा देता है। क्वथनांक यानी कि बॉइलिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट को क्या कर देता है, बढ़ा देता है। क्वथनांक बॉइलिंग पॉइंट होता है, पानी के क्वथनांक को क्या करेगा, बढ़ा देगा, जिससे होगा क्या, खाना जल्दी पक जाएगा। सेम काम यहीं पे होता है। ये जो प्रेशर कैप है, ये प्रेशर कैप क्या काम करता है, पहले क्या करता है, पानी के, पानी के दाब को, पानी के दाब को बढ़ा देता है, बढ़ा देता है, जिससे क्या होता है, जिससे पानी का, पानी का क्वथनांक, क्वथनांक बॉइलिंग पॉइंट, क्या होता है, बढ़ जाता है। अब ये प्रश्न डायरेक्ट आपसे पूछेगा कि जो रेडिएटर में प्रेशर कैप लगा होता है उसका काम क्या होता है, पानी के क्वथनांक को बढ़ाना। यानी कि मान लीजिए जो पानी हमारा क्या हो रहा था 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर उबल रहा था, अब वो जल्दी नहीं उबलेगा, अब वो हमारे दाब पे डिपेंड करता है कितने, लेकिन इससे तो बढ़ ही जाएगा, 140 पर उबलेगा, 150 पर उबलेगा, ठीक है। अब इससे फायदा क्या होगा, अब मान लीजिए 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर हमारा पानी उबलने लगे तो रेडिएटर के ट्यूब्स के अंदर क्या बनेगी, भाप बनेगी, और जब भाप बनेगी तो क्या होगा, हमारा एक्स्ट्रा प्रेशर क्रिएट होगा। भाप जो रेडिएटर ट्यूब्स हैं उसके ऊपर प्रेशर डालेंगी, पूरे सिस्टम का परिचालन को प्रभावित करेंगी, क्योंकि पानी का परिचालन सही से नहीं हो पाएगा जब ज़्यादा भाप बन जाएगी। तो हम लोग क्या, हमारा जो मेन काम होता है प्रे, प्रेशर कैप का कि पानी को बॉयल होने से रोकना, जिससे कम से कम स्टीम बने, कम से कम भाप बने, तो भाप से एक्स्ट्रा प्रेशर हमारी रेडिएटर ट्यूब्स पे ना जाए और हमारे जो पानी का सर्कुलेशन है वो अबाधित रूप से होता रहे। पानी का सर्कुलेशन है, बुक में 800 लिखा है तो भाई उसको सही कर लो, वो मैंने करेक्ट करवा दिया, उसे 80 डिग्री सेंटीग्रेड कर लो, ठीक है, 800 नहीं होता है, उसको करेक्ट कर लो। जो ये कपिल कुमार जी लिखे हैं 80 डिग्री सेंटीग्रेड, 800 डिग्री सेंटीग्रेड लिखा है, तो उसको आप करेक्ट कर लीजिए, वो 80 डिग्री सेंटीग्रेड होगा, ठीक है, वो 80 डिग्री सेंटीग्रेड होगा कपिल कुमार जी, उसको सही कर लीजिए, ठीक है। चलिए अब अगला, अगले जो है टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। अगला जो है वो है हमारा ओवरहेड टैंक। तीसरा होता है हमारा ओवर, तीसरा जो हमारा पार्ट है वो है ओवरहेड टैंक। ओवरहेड टैंक किसमें लगा होता है, रेडिएटर के ऊपर लगा होता है। यहाँ पे देखिए ध्यान से, ये है हमारा रेडिएटर मान लीजिए, तो इसके ऊपर, इसके ऊपर कुछ इस तरीके का, इस तरीके का एक छोटा सा, मैं ऐसे बना दे रहा हूँ, आप जब रियल में देखेंगे तो ऐसे हो सकता है ना दिखे, ये छोटा सा एक छोटा सा टैंक और लगा रहता है जिसको हम लोग बोलते हैं ओवरहेड टैंक। इसका काम क्या होगा भैया, जब देखिए मान लीजिए कोई ऐसा आदमी है जो इसके मैकेनिज्म को नहीं जानता है, उसने इतना पानी भर दिया रेडिएटर में, एकदम फुल कर दिया। अब जब क्या होगा, पानी गर्म होगा तो पानी गर्म होके फैलेगा, और जब फैलेगा उसको कहीं जाने के लिए स्पेस नहीं मिलेगा, तो वो फिर क्या करेगा, जो रेडिएटर ट्यूब्स हैं या जो आपकी होज जो आप बोल रहे हो उसको क्या करेगा, उसको फाड़ भी सकता है, यानी कि उसमें लीकेज उत्पन्न कर सकता है। तो हम क्या करते हैं, एक सेफ्टी के लिए ऊपर ओवरहेड टैंक लगाते हैं, यानी कि बहुत छोटी सी टंकी, ताकि अगर किसी ने पानी एकदम फुल भी कर दिया, पानी हमारा गर्म होकर फैले तो वो क्या हो जाए, इस रेडिए इस जो हमारा ओवरहेड टैंक है उसमें चला जाए, और जब फिर यहाँ पे पानी कम हो तो फिर यहाँ से क्या हो जाए, रेडिएटर के अंदर चला आए। ये चीज़ आपको समझ में आई कि नहीं? ओवरहेड टैंक आपको समझ में आया कि नहीं? यहाँ पे लिखेंगे पानी, पानी जब, जब गर्म होकर, गर्म होकर, गर्म होकर फैलता है, गर्म होकर फैलता है तो ओवरहेड, ओवरहेड टैंक में, ओवरहेड टैंक में क्या होता है, चला जाता है, ओवरहेड टैंक में चला जाता है। यही इसका काम होता है। अगर ओवरहेड टैंक नहीं रहेगा तो पानी जब गर्म होकर फैलेगा, जैसे आप फ्रिज वगैरह में जब पानी बहुत ठंडा होता है तब भी फैलता है, तो फ्रिज की जो वाटर है उसको क्या कर देता है, फाड़ देता है। सेम उसी तरीके से यहाँ होगा, पानी अगर गर्म होकर फैलेगा उसको जगह नहीं मिलेगी तो क्या हो जाएगी, जो हमारी ट्यूब्स हैं वो फट जाएँगी। ठीक है, चलिए रिवर्स टैंक भी तो बोलते हैं, ठीक है बोलते होंगे भाई। चलिए अगले, अगला जो टॉपिक है उसकी तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला जो पार्ट है वो कौन सा है हमारा, वो है हमारा जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, anti freeze material. Anti freeze material ये क्या होता है भैया? अब है पानी हमारा, हमारा जो कूलिंग के रूप में हम लोग प्रयोग कर रहे हैं वो क्या प्रयोग कर रहे हैं, पानी। पानी प्रयोग कर रहे हैं। कूलिंग के, कूलिंग के जो माध्यम है, कूलिंग मीडियम है, उसके लिए हम लोग क्या प्रयोग कर रहे हैं, पानी। पानी का जो हिमांक होता है यानी कि फ्रीजिंग पॉइंट होता है वो कितना होता है, 0 डिग्री सेंटीग्रेड। अब मान लीजिए आप हैं कहीं ब-, दिल्ली वगैरह के रहने वाले और आपका मन किया कि यार चलो जम्मू कश्मीर घूमते हैं ठंडी के दिन में, आप अपनी कार लेके चले गए जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर में टेम्परेचर क्या होगा, माइनस में। तो रेडिएटर का जो पानी है, रेडिएटर के अंदर जो पानी है वो क्या हो जाएगा, जम जाएगा। और जब वो जम जाएगा भैया तो पानी जब जमता है तब भी उसका आयतन बढ़ता है, और फिर पानी जब जमेगा उसका आयतन बढ़ेगा तो फिर क्या कर देगा, फिर जो रेडिएटर की ट्यूब्स हैं या रेडिएटर पाइप आप जिसे बोलते हैं वो पाइप क्या होगा, फिर से फट जाएगा। तो आप कौन सी बुक से पढ़ाते हो? भाई मैं एक बुक से नहीं पढ़ाता, मैं 5 बुक से पढ़ाता हूँ। तो आप बुक के चक्कर में ना पड़ो, बस जितना मैं समझाता जा रहा हूँ उस पर आपका फोकस होना चाहिए, समझने पर आपका फोकस होना चाहिए। ठीक है, मैं कोई एक बुक से नहीं पढ़ाता हूँ। चलिए, तो एंटी फ्रीज मटेरियल क्या है? जब पानी हमारा माइनस में भी चला जाए तो पानी को क्या करते हैं, जमने से रोकते हैं। तो आप इसके कार्य में लिखेंगे, इनका कार्य होता है, इनका कार्य, इनका कार्य, इनका कार्य कूलिंग सिस्टम में, कूलिंग सिस्टम में, सिस्टम में पानी को, पानी को जमने से रोकना, पानी को जमने से रोकना। ठीक है, अब मैं आपसे पूछूँ कि एंटी फ्रीज मटेरियल के रूप में, एंटी फ्रीज मटेरियल के रूप में कौन-कौन सा पदार्थ, कौन-कौन सा पदार्थ प्रयोग किया जाता है, तो आप क्या बताओगे? आप बताओगे वुड एल्कोहल।
वुड एल्कोहल का फार्मूला क्या होता है भैया? इसे हम लोग मेथिल एल्कोहल भी कहते हैं, मेथिल एल्कोहल। अब बताओ, आपको इसका फार्मूला पता है तो बताओ, मेथिल एल्कोहल का फार्मूला बताओ, ठीक है। वुड एल्कोहल, और इसे क्या बोलते हैं? ग्लिसरीन बोलते हैं, ठीक है। और क्या प्रयोग होता है? ग्लिसरीन। और क्या प्रयोग होता है? Ethylene, ethylene glycol, ethylene glycol. और कभी-कभी जब हमको मतलब माइनस चौदह माइनस पंद्रह तक जमने से रोकना शुरू हो, रोकना होता है, तब होता है ब्राइन भी प्रयोग होता है। ये जो हमारे चार पदार्थ हैं, चार पदार्थ हैं, ये क्या होते हैं? एंटी फ्रीज मटेरियल कहलाते हैं, एंटी फ्रीज मटेरियल कहलाते हैं। बाकी सारी सारी फालतू बातें हो रही कमेंट में, लेकिन मैंने किसी से पूछा कि मेथिल एल्कोहल का फार्मूला बता दो, उसका जवाब अभी तक नहीं आया। C H three O H Ram Singh का जवाब आया, जो कि क्या है, बिल्कुल सही है, ठीक है। मेथिल एल्कोहल का जो फार्मूला होता है क्या होता है? C H three O H होता है। C H two H five O H, भैया वो एथिल एल्कोहल होता है। ज़्यादा केमिस्ट्री तो मेरी मजबूत नहीं है, लेकिन जहाँ तक मुझे पता है C two H five O H क्या होता है? एथिल एल्कोहल होता है। और जो C H three O H होता है मेथिल एल्कोहल होता है। आप लोग इसको एक बार चेक कर लेना। ग्लिसरीन, एथिलीन ग्लाइकोल और ब्राइन, ठीक है, ब्राइन का उपयोग होता है एंटी फ्रीज मटेरियल के रूप में। इतना समझ में आया भैया? इतना समझ में आया तो अगला जो पॉइंट है वो लिखो रेडिएटर। पांचवा जो पार्ट है रेडिएटर, इसके बारे में मैंने आपको बता ही दिया। जो रेडिएटर ट्यूब्स होती हैं, रेडिएटर जो ट्यूब्स होती हैं वो किसकी बनी होती हैं? रेडिएटर पाइप किसकी बनी होती हैं? पीतल, पीतल या तांबा, ठीक है। कार्य क्या होता है? कार्य होता है पानी को ठंडा करना, पानी को, पानी को ठंडा करना, ठीक है। अगले पार्ट की तरफ अगर हम लोग बढ़ें, अगले पार्ट की तरफ हम लोग बढ़ें तो वो क्या होता है भैया? रेडिएटर फैन होता है। क्या होता है? रेडिएटर फैन, रेडिएटर फैन। इसका काम क्या होता है? जो रेडिएटर फिन्स हैं या रेडिएटर ट्यूब है उसके ऊपर क्या करना, उसके ऊपर क्या करना, उसके ऊपर क्या करना, क्या करना, हवा का फ्लो कराना। हवा का फ्लो कैसे कराना? मैंने हवा को खींचता है, ठीक है। आप इसमें लिख लेंगे ये, ये रेडिएटर के ऊपर, रेडिएटर के ऊपर हवा को, हवा को खींचने का काम करता है, खींचने का काम करता है, ठीक है। आप यहाँ पे लिख लो ब्रैकेट में, ब्रैकेट में आप लिख लो हवा को हवा को आगे से, ये प्रश्न भैया पूछा गया है, ये प्रश्न पूछा गया है इसलिए मैं लिखा रहा हूँ, ऐसा ना सोचना कि फालतू का लिखा रहा हूँ। हवा को आगे से आगे से पीछे की ओर खींचता है, पीछे की ओर क्या करता है, खींचता है। ठीक है, चलो अगला पॉइंट लिख लो। अगला टॉपिक क्या है हमारा, अगला हमारा मटेरियल कौन सा है, वो है वाटर पंप। यहाँ पे एक बेल्ट लिख लो सातवां, यहाँ पे फैन बेल्ट भी लिख लो, फैन बेल्ट भी कभी-कभी पूछ लेता है। कौन सी बेल्ट यूज की जाती है, वी शेप की जो बेल्ट है, वी शेप बेल्ट प्रयोग की जाती है। अगर नहीं समझ में आ रहा है वाटर कूलिंग सिस्टम, नहीं देखा कभी, तो जो शादी ब्याह में जनरेटर उपयोग होते हैं ना भैया, जिसमें जो मैकेनिक होता है बीच बीच में, जब आप छोटे रहे होंगे, ठीक है, तो आपसे कहता होगा पानी ले आओ, इंजन में डालना है, तो उस रेडिएटर में ही पानी भरने के लिए क्या करता है, पानी को मंगवाता है। तो अगर आपने नहीं देखा, थोड़ी सी उसकी टेक्नोलॉजी को समझना चाहते हैं कूलिंग सिस्टम के, तो जाके जो जनरेटर हमारा उपयोग होता है नॉर्मल कामों के लिए, वहाँ पे उसको जाके देख लीजिएगा। वहाँ पे आपको रेडिएटर देखने को मिल जाएगा, फैन बेल्ट देखने को मिल जाएगी, एक सफ़ेद सफ़ेद प्लास्टिक का पंखा भी देखने को मिल जाएगा, जो कि क्या होता है, रेडिएटर फैन होता है। थर्मोस्टेट वगैरह उसमें नहीं मिलेगा, लेकिन ये जो नॉर्मल चीज़ें हैं वो आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। ठीक है, हमारे पास है, बहुत अच्छी बात है भैया, बहुत अच्छी बात है। चलिए फैन बेल्ट हो गया। अब अगला जो आठवां पॉइंट है वो है पंप। ये भी प्रश्न पूछा गया है कि ज़्यादातर ज़्यादातर कूलिंग सिस्टम में आप यहाँ पे लिखेंगे, ज़्यादातर ज़्यादातर कूलिंग सिस्टम में कूलिंग सिस्टम में सिस्टम में किसका प्रयोग किया जाता है, centrifugal pump, centrifugal pump pump का प्रयोग प्रयोग किया जाता है, प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो इतने जो पार्ट्स थे वो आपको पढ़ने थे, इतने जो पार्ट्स थे वो आपको पढ़ने थे। बता दो भैया एक बार समझ में आया, अगर कोई दिक्कत हो तो वो भी बता दो, कोई दिक्कत हो अगर इस टॉपिक से, इस टॉपिक से अगर कोई दिक्कत हो तो बता दो। ठीक है, हमारे पास गाड़ी है, बहुत अच्छी बात है, ट्रैक्टर में भी मिल जाएगा, बिल्कुल बिल्कुल। मेरे पास ट्रैक्टर नहीं है तो मैंने आपको एग्जांपल दिया जनरेटर वाला, अगर आपके पास ट्रैक्टर है तो आप उसमें भी देख सकते हैं। बताइए अब जल्दी यूपी, ठीक है ठीक है, मैं देखता हूँ भाई, अंग, Ankit सिंह पवार, मैं देखता हूँ, मैं कोशिश करूंगा जल्दी शुरू करने की, मैं कोशिश करूंगा जल्दी शुरू करने की। ठीक है, चलिए, निकलेगी ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलती है, ठीक है। चलिए समझ में आ गया इतना, समझ में आ गया इतना, तो बस इतना ही था। अगर इतना आसानी से समझ गए, पार्ट्स को समझ गए, रेडिएटर जो प्रेशर कैप होती है उसका काम क्या होता है, फैन पंखा जो है हवा को कैसे खींचता है, पानी ठंडा कैसे होता है, थर्मोस्टेट का काम क्या होता है, जो रेडिएटर पाइप होता है किसका बना होता है, फिलर कैप समझ में आ गया, तो बस इतना समझ में आ गया, इतना ही आपसे पूछेगा। कूलेंट के बारे में, भाई कूलेंट के बारे में क्या बता दूं, जो वाटर कूलिंग सिस्टम है उसमें कूलेंट के रूप में क्या उपयोग होगा, उसमें कूलेंट के रूप में पानी का उपयोग होगा। कूलेंट मतलब क्या, जो ठंडा करने का काम करे। जैसे कि एयर कूलिंग सिस्टम में कूलेंट क्या है, शीतलक क्या है, एयर है। वाटर कूलिंग सिस्टम हमारा शीतलक क्या है, वाटर है, यानी कि पानी है। तो कूलेंट के बारे में इसमें क्या बता दूं, और अगर इंजन कूलेंट के बारे में आप पूछ रहे हैं तो वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, यहां पे कूलेंट नहीं बताऊंगा, ठीक है। चलिए चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे वाटर कूलिंग सिस्टम के लाभ जल्दी जल्दी देख लीजिए, इसमें कुछ खास समझना नहीं है, जल्दी जल्दी आप इसमें देख लीजिए कि जो वाटर कूलिंग सिस्टम है उसके लाभ क्या होते हैं। पहला पॉइंट है, इस शीतलन सिस्टम का उपयोग करने से शोरगुल कम होता है, ठीक है, पहला इसका लाभ है। दूसरा लाभ क्या है कि वाटर कूलिंग सिस्टम की आयतनिक दक्षता जो होती है, यानी कि जो वॉल्यूमेट्रिक इफिशियंसी होती है वो क्या होती है, ज़्यादा होती है वायु शीतलन सिस्टम की तुलना में। तो जल्दी जल्दी इसका स्क्रीनशॉट लेते जाओ और जल्दी जल्दी हम लोग आगे बढ़ते जाएंगे, क्योंकि इसमें समझने वाला कुछ है नहीं, ठीक है। बस आपको लाभ हानि समझ लेनी है, ताकि अगर कोई सिंपल प्रश्न पूछे तो आप आसानी से प्रश्नों को कर पाओ, ठीक है। आगे बढ़ें। अगला लाभ क्या है कि इस सिस्टम को इंजन पर कहीं भी स्थापित किया जा सकता है। अगला लाभ क्या है कि वाटर कूलिंग सिस्टम का प्रयोग करने से ईंधन की खपत में सुधार करना पड़ता है, या सुधार होता है, आप यहां लिख लो, सुधार क्या होता है, सुधार, सुधार होता है, ये इसका लाभ है। करना पड़ता है जब तो हानि हो गई, सुधार होता है। अगला है वाटर कूलिंग सिस्टम के द्वारा एक समान प्रत्येक क्षेत्र पर प्रत्येक क्षेत्र पर क्या हो जाता है, शीतलन हो जाता है, यानी कि प्रत्येक जो क्षेत्र है, एयर कूलिंग सिस्टम में क्या है, जिस तरफ हवा लगेगी उसी तरफ ठंडा होगा। वाटर कूलिंग सिस्टम में एक समान जो है क्या हो जाएगा, इसका शीतलन हो जाएगा। चलिए अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। अगला है जल शीतलन प्रणाली से हानि, यानी कि वाटर कूलिंग सिस्टम से हानि। इस निकाय को अधिक रखरखाव की आवश्यकता है, ठीक है। एयर कूलिंग सिस्टम में आपने फिन्स कास्ट कर दिया सिलेंडर के ऊपर, उसके बाद उसमें क्या देखना ताकना, हवा लगेगी इंजन ठंडा होगा। इसमें थर्मोस्टेट हमारा सही होना चाहिए, पंप सही होना चाहिए, रेडिएटर हमारा चोक ना हो जाए ये चेक करना पड़े, प्रेशर कैप सही होना चाहिए, यानी कि बहुत ज़्यादा मेंटेनेंस देख रेख की आवश्यकता होती है हमारा किसको, वाटर कूलिंग सिस्टम के। ये क्या है, इसका डीमेरिट है या डिसएडवांटेज या हानि है, ठीक है। अगला पॉइंट क्या है, अगर कभी यह कूलिंग सिस्टम विफल हो जाता है तो अधिक क्षति होती है। क्यों अधिक क्षति होती है? क्योंकि ये भारी इंजनों में प्रयोग किया जाता है। भारी इंजन क्या होते हैं, बहुत जल्दी गर्म होते हैं। तो मान लीजिए अगर आपका सिस्टम काम करना बंद कर दिया और आपको पता नहीं चला तो आपका इंजन क्या हो सकता है, सीज हो सकता है। अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं कि सिस्टम को अगर सही तरीके से ना लगाया जाए तो लीक होने की संभावना रहती है, क्योंकि पानी है, कहीं से भी लीक हो सकता है। अगर आपने सही से इसको नहीं लगाया तो लीकेज होने की संभावना यहाँ पे रहती है। अगला पॉइंट क्या है, इस सिस्टम की लागत खर्च अधिक आती है, ठीक है, खर्चा अधिक आएगा, मोटा पैसा इसको लगाने के लिए जो है खर्चा करना पड़ेगा। तो ये क्या होते हैं, ये इसकी हानि होती है, ठीक है। ड्राइवर पार्ट में 35 नंबर आ रहे हैं तो हो जाएगा भाई, अभी 35 आ रहे हैं ना, अभी 35 आ रहे हैं तो 40 प्लस उसको ले जाओ, 40-45 के आसपास ले जाओ, आराम से हो जाएगा, ठीक है, ठीक है।
कोई दिक्कत नहीं होगी भाई, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। अब आप लिखेंगे कुछ महत्वपूर्ण बिंदु। क्या लिखेंगे भैया? अब आप लिखेंगे कुछ महत्वपूर्ण बिंदु। पहला बिंदु है इंजन रेडिएटर में ताप का संचरण। ताप का संचरण किसके द्वारा होता है? थोड़ा सा टेक्निकल प्रश्न है, तो आप यहाँ पे लिखेंगे संवहन। किसके द्वारा होता है? संवहन के द्वारा होता है। इसे इंग्लिश में बोलते हैं कन्वेक्शन। इसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं? कन्वेक्शन बोलते हैं। अब आपको पता है जो उष्मा का संचरण होता है वो किन तरी-, किन किन तरीकों से होता है? तीन तरीकों से होता है। पहला होता है हमारा कंडक्शन। कंडक्शन, कंडक्शन की यार हिंदी नहीं याद आ रही। कंडक्शन, कंडक्शन को हिंदी में बोलते हैं चालन, ठीक है, चालन। दूसरा होता है कन्वेक्शन, ठीक है, हिंदी में बोलते हैं संवहन। और तीसरा होता है रेडिएशन, तीसरा होता है रेडिएशन। इन तीन तरीकों से क्या होता है, उष्मा हमारी चलती है। कंडक्शन में क्या होगा, कंडक्शन का एग्जाम्पल समझिए। जैसे लोहे की छड़ है, आपने उसको आग में रखा तो कुछ देर आग में रखने के बाद यहाँ पे आग लगी होगी तो दूसरा सिरा भी क्या हो जाएगा, गर्म हो जाएगा। यानी कि एक कण क्या होगा, दूसरे कण को उष्मा ट्रांसफर करेगा, फिर दूसरा तीसरे को ट्रांसफर करेगा, फिर तीसरा चौथे को करेगा। इस तरीके से उष्मा का जो चालन होता है, इस तरीके से जो उष्मा का चालन होता है उसे हम लोग बोलते हैं कंडक्शन। कन्वेक्शन को समझिए, जब एक कण दूसरी जगह जाके, ये मान लीजिए पानी आप लोगों ने गर्म किया होगा इस तरीके से, आप यहाँ पे आग जलाते हो, यहाँ पे क्या होता है कि पानी का सबसे पहले निचला कण गर्म होगा, नीचे वाला पार्ट गर्म होगा, नीचे वाला जो कण है, नीचे वाला जो पार्टिकल है वो गर्म होगा, फिर ऊपर की तरफ जाएगा और फिर यहाँ पे क्या होगा, जो ठंडा पार्टिकल है वो ऊपर से नीचे की तरफ आएगा और इस गर्म पार्टिकल का स्थान ले लेगा। तो जब उष्मा का चालन इस तरीके से हो, यानी कि एक कण एक जगह से दूसरी जगह चला जाए और उष्मा क्या हो जाए, ट्रांसफर हो जाए, तो उसको हम लोग बोलेंगे कन्वेक्शन। और कूलिंग सिस्टम में हम लोग पानी उपयोग करते हैं, तो पानी में हमारा कन्वेक्शन के माध्यम से, संवहन के माध्यम से उष्मा का संचरण होता है। और तीसरा होता है रेडिएशन। रेडिएशन में क्या होता है, इसमें उष्मा को स्थानांतरित करने के लिए किसी भी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। माध्यम मतलब जैसे सूर्य का ताप आ रहा है, निर्वात से आ रहा है, तो क्या उसमें कोई माध्यम है, कोई पाइप लगी हुई तब टेम्परेचर को भेजने के लिए? नहीं। आप लोग ठंडी के दिनों में आग सेकते हो, आग वहां पे जला दी, लेकिन उष्मा आपके पास आ रही है, क्या किसी माध्यम की आवश्यकता है? नहीं। तो जब किसी माध्यम की आवश्यकता ना हो उष्मा को स्थानांतरित करने के लिए, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, रेडिएशन। तो यहाँ पे इंजन रेडिएटर में ताप का संचरण किसके द्वारा होता है, संवहन के द्वारा होता है। दूसरा पॉइंट है, थर्मोस्टेट वाल्व कितने डिग्री से कम तापमान के पानी को अपने अंदर से नहीं गुजरने देता है, तो आप यहां लिख लो 80 डिग्री सेंटीग्रेड।
अस्सी डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा होगा तो फिर गुजार देगा और रेडिएटर में भेज देगा। और अगर अस्सी डिग्री अस्सी डिग्री सेंटीग्रेड से कम होगा तो फिर बाई पाई बाईपास पाइप के द्वारा फिर से इंजन में भेज देगा। अगला पॉइंट क्या है? वाटर जैकेट बना होता है। कहाँ बना होता है बताइए, कहाँ बना होता है वाटर जैकेट? तो वाटर जैकेट बना होता है सिलेंडर सिलेंडर ब्लॉक के ब्लॉक के चारों ओर, सिलेंडर ब्लॉक के चारों ओर क्या बना होता है? वाटर जैकेट बना होता है। चौथा पॉइंट क्या है कि प्रयोग में आने वाले जमाव रोधी एंटी फ्रीज मटेरियल बताइए। मैंने अभी आपको बताया, भैया एक बार नाम लिख दो बस। मैंने अभी आपको पॉइंट में लिखाया कि एंटी फ्रीज मटेरियल कौन कौन से हैं, जल्दी से एक बार नाम लिख दो। हाँ सर जी सबको बोलो लाइक करो, भाई बिना बोले ही लाइक कर देते हैं बच्चे, मुझे बोलने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है, मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं, आप लोग बिना बोले ही लाइक क्लास को कर देते हैं, ठीक है। तो बताइए जल्दी से एंटी फ्रीज मटेरियल का नाम लिखिए। अस्सी प्लस में डब्ल्यू एस में हो जाएगा भाई, हो जाएगा, ठीक है, अस्सी प्लस लाओ हो जाएगा, ठीक है। Methyl alcohol, wood alcohol, answer आना शुरू हो गए हैं मनीष मलिक, ठीक है। सर हमें कुछ नहीं आता, भाई आप क्लास शुरू से देखो, क्लास शुरू से देखो, गारंटी है आ जाएगा। भाई किसी ने कुछ ना पढ़ा हो इंजन में, किसी ने कुछ ना पढ़ा हो इंजन में, लेकिन मैं आपको ये जरूर देता हूं कि आपके दिमाग में ये चीज़ें धंसेंगी, आपका दिमाग खुलेगा, इंजन कैसे काम करता है समझ में आएगा। बिल्कुल बिल्कुल जवाब आने शुरू हो गए हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ क्या उपयोग उपयोग किया जाता है, तो आप लिखोगे मेथिल एल्कोहल, मेथिल एल्कोहल, ठीक है। अगला क्या लिखोगे? ग्लिसरीन, ग्लिसरीन, और क्या लिखोगे? एथिलीन, एथिलीन ग्लाइकॉल। क्या लिखोगे भैया? एथिलीन ग्लाइकॉल। ब्राइन भी लिख लेना, ठीक है। चलिए, थर्मोसाइफन की हानि क्या है? थर्मोसाइफन की हानि क्या है बताइए। थर्मोसाइफन सिस्टम की हानि क्या है? थर्मोसाइफन सिस्टम की हानि क्या है ये बताइए, क्या है हानि? मैं लिख देता हूं, ठीक है। उष्मा, उष्मा का स्थानांतरण, नांतरण, समझ लीजिएगा थोड़ा सा जगह कम है। उष्मा का स्थाना स्थानांतरण बहुत धीमा होता है, बहुत धीमा होता है, इसलिए भारी भारी जो हमारे इंजन है उसमें थर्मोसाइफन सिस्टम प्रयोग नहीं किया जाता है। अगला है, पानी को किसका प्रयोग करके ठंडा किया जाता है? बहुत ही सिंपल प्रश्न है, बता दो भैया एक बार, जल्दी से बता दो, जल्दी से बता दो, जल्दी से बता दो कि पानी को किसका प्रयोग करके ठंडा किया जाता है। ऐसा कौन सा पार्ट होता है वाटर कूलिंग सिस्टम का जिसको करा जिसको क्या किया जाता है, पानी को ठंडा करने के लिए प्रयोग किया जाता है। होमवर्क में भाई बिल्कुल बिल्कुल कोशिश करेंगे, बिल्कुल कोशिश करेंगे भाई। शक्ति, शक्ति का आंसर आ रहा है फैन, ठीक है, जो कि बिल्कुल क्या है, गलत। ठंडा करने के लिए रेडिएटर का प्रयोग किया जाता है, रेडिएटर, और रेडिएटर की मदद करता है फैन पानी को ठंडा करने में। पानी ठंडा करने का जो मेन काम होता है वो होता है रेडिएटर का। ठीक है, चलिए अगले अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। एंटी फ्रीज का, फ्रीज का अर्थ क्या है, या एंटी फ्रीज का आप यहाँ पे लिखो, एंटी फ्रीज का, ठीक है, एंटी फ्रीज का यहाँ पे लिखो काम क्या है, काम क्या है, तो आप इसमें लिखोगे पानी को जमने से रोकना, पानी को जमने से, जमने से रोकना। एंटी फ्रीज का काम क्या होता है भैया? पानी को जमने से रोकना। रेडिएटर बना होता है, तो आप क्या बताओगे रेडिएटर ट्यूब्स किसकी बनी होती हैं? पीतल, पीतल या तांबा। ठीक है, थर्मोस्टेट वाल्व बना होता है, लगा होता है, आप यहाँ लिखो थर्मो, काफी गलतियां हैं। थर्मोस्टेट वाल्व जो है लगा होता है, कहाँ लगा होता है, तो आप क्या बताओगे? वाटर, वाटर आउटलेट में। थर्मोस्टेट वाल्व कहाँ पर लगा होता है? वाटर आउटलेट में। वाटर आउटलेट कैसे भैया, इसको ध्यान से यहाँ पे समझो, यहाँ पे इसको समझ लो, नहीं तो समझ में नहीं आएगा कि वाटर आउटलेट कहाँ कैसे क्या हो गया। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या है, जब हमारा, जब हमारा क्या हो रहा है, इंजन, ठीक है, जब हमारा इंजन से पानी निकल रहा है, यानी कि इंजन वाटर जैकेट से आउट हो रहा है, तो आउट हो रहा है, वहीं पे क्या लगा है हमारा थर्मोस्टेट वाल्व। तो इसीलिए कभी-कभी प्रश्न पूछेगा कि जो थर्मोस्टेट वाल्व है वो कहाँ पर लगा होता है, तो आप क्या बताओगे, वाटर आउटलेट में। वाटर आउटलेट का मतलब वाटर जैकेट से जो पानी निकल रहा है, वाटर जैकेट से जो पानी निकल रहा है उसी के रास्ते में लगा होता है हमारा थर्मोस्टेट वाल्व। ठीक है, समझ में आ गया इतना। चलिए चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि पॉइंट है, अभी प्रश्न तो अभी बाद में आएगा। अगला पॉइंट है कि रेडिएटर साफ करने के लिए किस विधि का प्रयोग किया जाता है, तो आप यहाँ पे लिखोगे, इसको बस याद कर लो, reverse flushing, reverse flushing, reverse flushing विधि का प्रयोग किया जाता है, रिवर्स फ्लशिंग विधि का प्रयोग किया जाता है। चलिए अगला पॉइंट है, बस में किस कूलिंग सिस्टम का प्रयोग किया जाता है, तो water cooling system, water cooling system का प्रयोग किया जाता है। कंफ्यूज मत होना, वाटर कूलिंग सिस्टम ही प्रयोग किया जाता है। अगला देखिए, थर्मोस्टेट वाल्व का कार्य क्या है, कार्य मैंने आपको बता दिया, आप लिख लो। इंजन को कार्यकारी तापमान पर रखना, इंजन को कार्यकारी तापमान पर रखना, इंजन को जल्दी गर्म होने की अनुमति देना। मैंने आपको कार्य थर्मोस्टेट में जो लिखाया है वही इसका कार्य है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा यहाँ पे जो कुछ प्रश्न है उसको हम लोग यहाँ पे कर लेते हैं। ठीक है, पहला प्रश्न क्या है, इंजन में कितने प्रकार के, कितने प्रकार के शीतलन प्रणाली का प्रयोग किया जाता है, बताइए कितने प्रकार के शीतलन प्रणाली का, कितने कितने प्रकार के दो आंसर आने शुरू हो गए, ठीक है, जो कि हमारा क्या है, सही है। कौन कौन सा? वाटर कूलिंग और दूसरा है एयर कूलिंग। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। एक रेडिएटर में जल संचलन कैसे होता है बताइए। निचली से ऊपरी टंकी, ऊपरी से निचली टंकी, इंजन से ऊपरी टंकी या इंजन से जल पंप, बताइए। जो जल संचलन होता है रेडिएटर में वो कैसे होता है, कैसे होता है, इसका जल्दी से जवाब दे दो भैया, जल्दी से जवाब दे दो। कितने प्रकार के लुब्रिकेंट होते हैं? लुब्रिकेंट मैं पढ़ाऊंगा तो आपको पढ़ाऊंगा, घबराने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। निचली से ऊपरी टंकी, यार एक कौन आंसर दे रहा है, ठीक है, एक क्यों आंसर दे रहा है यार, कमलेश गुर्जर का आंसर आ रहा है निचली टंकी से ऊपरी टंकी, गलत है आपका बिल्कुल आंसर, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, एक रेडिएटर में जल संचलन होता है ऊपरी से निचली टंकी, ऊपरी टंकी से निचली टंकी की तरफ पानी आता है और ठंडा होता है, तो बी वाला ऑप्शन आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। कौन से इंजन का रेडिएटर, कौन से इंजन का रेडिएटर आकार में छोटा होगा? पांच मिनट। कौन से इंजन का रेडिएटर आकार में छोटा होगा बताइए। Petrol engine, diesel engine, A और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। ए, ए तो इसका मतलब आप लोग क्लास अच्छे से कर चुके हैं, क्योंकि देखिए भैया पेट्रोल इंजन का संपीड़न अनुपात, संपीड़न अनुपात होता है छह से दस, यानी कि हवा को उतना या मिश्रण को उतना नहीं दबा पाएगा कि उसका टेम्परेचर बढ़े, जबकि डीजल इंजन का संपीड़न अनुपात होगा सोलह से चौबीस, यानी कि हीट ज़्यादा कहाँ उत्पन्न होगी, डीजल इंजन में। जब डीजल इंजन में ज़्यादा हीट उत्पन्न होगी तो उसको पानी को ठंडा करने के लिए क्या लगेगा, बड़ा रेडिएटर लगेगा। और कौन से इंजन का जो रेडिएटर होगा आकार में छोटा होगा, पेट्रोल इंजन का जो रेडिएटर है वो आकार में छोटा होगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। यदि थर्मोस्टेट वाल्व संलग्न स्थिति में फंसी हुई रहती है, यानी कि सिंपल समझिए कि थर्मोस्टेट जो वाल्व है वो काम नहीं कर रही है, थर्मोस्टेट वाल्व हमारी काम नहीं कर रही है, तो क्या होगा? यानी कि जो उसकी वाल्व है वो फंस गई है, वो पानी को रेडिएटर में नहीं भेज रही है, बाईपास करके फिर से वही पानी सर्कुलेट करा दे रही है, तो क्या होगा? स्थूल निष्क्रियता गति, इंजन धीरे धीरे गर्म हो जाएगा, प्रारंभ में कठिनाई होगी, इंजन अतितापित होगा, इंजन अतितापित होगा तो इंजन हमारा क्या होगा, ओवर हीट हो जाएगा। धीरे धीरे गर्म तो होगा लेकिन इंजन हमारा क्या होगा, साथ ही साथ ओवर हीट हो जाएगा, गर्म होने के साथ साथ ओवर हीट हो जाएगा। तो अगर हमारा थर्मोस्टेट वाल्व सही से काम नहीं करेगा, बाईपास से ही पानी को लौटा देगा, तो हमारा इंजन क्या होगा, ओवरहीट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, वाटर कूलिंग सिस्टम में सिलेंडर ब्लॉक व सिलेंडर हेड में बने होते हैं, क्या बने होते हैं भैया? वाटर जैकेट बने होते हैं, क्योंकि यहाँ पे क्या है, वाटर कूलिंग सिस्टम। और अगर आपसे पूछे एयर कूलिंग सिस्टम, तब आप क्या बताओगे, फिन्स बनी होती हैं। एयर कूलिंग सिस्टम में।
एयर कूलिंग सिस्टम में सीटेन गलत बताया था। भाई सर कल आपने पेट्रोल का सीटेन गलत बताया था, तो आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं पेट्रोल का सीटेन नंबर होता ही नहीं, पेट्रोल का होता है ऑक्टेन नंबर और डीजल का होता है सीटेन नंबर। तो भाई आपका प्रश्न ही गलत है कि मैंने पेट्रोल का सीटेन गलत बताया था। और दूसरी चीज मैं आपको क्लियर कर दूं कि ये डाटा है यार, ये किसी भी वेबसाइट पे जाओगे, किसी भी बुक में देखोगे तो अलग-अलग मिलेगा, अलग-अलग मिलेगा। तो पेट्रोल का ऑक्टेन हो चाहे सीटेन हो, किसी बुक में दूसरा लिखा मिलेगा, किसी बुक में दूसरा लिखा मिलेगा। जो एकदम सही बुक से उठाया है वो मैं आपको बता रहा हूँ, बाकी आप अपना देख लो। तो यहाँ पे वाटर कूलिंग सिस्टम में सिलेंडर ब्लॉक व सिलेंडर हेड में क्या बने होते हैं, वाटर जैकेट यहाँ पे बने होते हैं। चलिए अगले प्रश्न है, थर्मोस्टेट वाल्व खुलता है। बहुत ही सिंपल है, लगभग 80 डिग्री सेंटीग्रेड पर हमारा जो थर्मोस्टेट वाल्व है वो क्या होता है, खुलता है। ठीक है, थर्मोस्टेट वाल्व हमारा कितने डिग्री पर खुलता है, लगभग 80 डिग्री सेंटीग्रेड पर खुलता है। अगले प्रश्न की तरफ, एंटीफ्रीज सॉल्यूशन का कार्य क्या है, बताइए। जो हमारा एंटीफ्रीज सॉल्यूशन है, एंटीफ्रीज सॉल्यूशन है उसका कार्य क्या है बताइए। और साथ ही साथ अगर चीज़ें समझ में आई हो, इसके पहले कभी ना समझा हो लेकिन आज चीज़ें समझ में आई हो, तो वीडियो को लाइक एक बार जरूर कर दीजिएगा अगर आपको चीज़ें समझ में आई हो। ठीक है, तो एंटीफ्रीज सॉल्यूशन का कार्य क्या है, रेडिएटर के पानी को जमने से रोकना। ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। बहुत ही अच्छा आंसर है, बहुत ही सभी का आंसर अच्छा आ रहा है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। थर्मोस्टेट वाल्व कहाँ फिट रहता है, मैंने आपको बताया वाटर आउटलेट में फिट रहता है। देखिए ये प्रश्न के माध्यम से मैंने आपको इसलिए करा दिया ताकि आपको पता चल जाए कि भैया प्रश्न ऐसे पूछा जाता है, नहीं तो आप कहोगे फर्जी पढ़ा रहे हैं, प्रश्न पूछे नहीं जाता है। तो इस तरीके से प्रश्न जो है पूछे जाते हैं कि थर्मोस्टेट वाल्व कहाँ फिट रहता है, वाटर आउटलेट में फिट रहता है। चलिए आज का हमारा ये प्रश्न है, इंजन कूलिंग प्रणाली में किस प्रकार का पंप प्रयोग किया जाता है, किस प्रकार का पंप प्रयोग किया जाता है, तो सेंट्रीफ्यूगल पंप प्रयोग किया जाता है, जो कि मैंने आपको वहां पे लिखा दिया, जो कि मैंने आपको वहां पे लिखा दिया। तो ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था। अब बताओ भैया क्लास समझ में आ गई हो तो एक बार वीडियो को लाइक कर दो और शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना ताकि अगली क्लास की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। ठीक है, पानी और एंटीफ्रीज का अनुपात, एक लड़का कब से परेशान है पानी और एंटीफ्रीज का अनुपात, भाई अनुपात मुझे नहीं पता है। ठीक है, एंटीफ्रीज और पानी का अनुपात मुझे नहीं पता है, कितना मिलाया जाता है उस तरीके से मुझे नहीं पता है। मनीष मलिक आपको भी, मनीष मलिक ने जो आपने जो कहा सेम टू you मैं आपको बोलता हूँ। ठीक है, बहुत अच्छी बात है, बहुत बढ़िया। ठीक है, सुपर क्लास समझ में आ गया, मजा आ गया, आगे और भी मजा आएगा। बस एक बार क्लास को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए ताकि ऐसी वीडियोज आपको मिलती रहें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नए टॉपिक के साथ, तब तक बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।